दोस्तों, हिंदी क्लासिक फिल्मों की समीक्षा की इस फ्राइडे सीरीज में आज मैं आपके लिए 1973 की crime and suspense thriller film Dhund को लेकर हाजिर हूं। अगाथा क्रिस्टी के प्ले द अनएक्सपेक्टेड गेस्ट पर आधारित इस फिल्म को B.R. चोपड़ा साहब ने प्रोड्यूस किया था और उन्होंने इसे डायरेक्ट भी किया था। zeenat aman, sanjay khan, navin nishchal, ashok kumar और danny denzongpa इस फिल्म के अहम किरदारों में नजर आए थे। मदनपुरी, जगदीश राज, padma khanna, जयश्री टी, उमा धवन और नाना पलसीकर ने इस फिल्म में सहायक भूमिकाएं निभाई थीं। 1973 की ये एक बेहद कामयाब फिल्म थी। Dhund young and beautiful housewife Rani Ranjit Singh की कहानी है। उसकी शादी रणजीत सिंह से हुई है। रणजीत सिंह एक बेहद अमीर आदमी है, पैरों से मजबूर है, व्हील चेयर पर है, लेकिन वो एक सनकी प्रवृत्ति का आदमी है, झगड़ालू है, गुस्सैल है। उसे शक है कि उसकी बीवी का कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। तो उसके रोज रोज के ताने, रोज रोज की वायलेंस, जो डोमेस्टिक वायलेंस है, वो रानी रणजीत सिंह की जिंदगी को जहन्नुम से बदतर बना देते हैं। फिर एक रात रणजीत सिंह का मर्डर हो जाता है। शक की सुई उसकी विडो रानी रणजीत सिंह और उसके प्रेमी सुरेश सक्सेना की तरफ घूमती है। मौका वारदात पर रानी रणजीत सिंह अपने पति की लाश के पास रिवॉल्वर लिए खड़ी दिखती है और वो कन्फेस करती है कि उसने अपने बेरहम पति को मारा है। अब वो ऐसा क्यों बोल रही है, इसके पीछे भी एक कहानी है जो बाद में रिवील होती है। देखिए, क़ातिल कौन है ये तो तय होना अभी बाकी है। दूसरी तरफ रणजीत सिंह के मर्डर के शक की जो एक कड़ी है वो चंद्रशेखर और उसकी गर्लफ्रेंड किरण से भी जुड़ती नजर आती है। इस फिल्म की कहानी में नए-नए किरदार आते जाते हैं और इस कहानी को दिलचस्प बनाते जाते हैं। फाइनली रणजीत सिंह की हत्या का जो मामला है वो अदालत पहुंचता है। रानी रणजीत सिंह और उसके प्रेमी सुरेश सक्सेना पर गवाहों और सबूतों के आधार पर आरोप सिद्ध होते जा रहे हैं, लेकिन तभी इस फिल्म की कहानी में एक अनएक्सपेक्टेड मोड़ आता है जहां पर असली क़ातिल की पहचान होती है, असली किलर उजागर हो जाता है। ये वाकई एक चौंकाने वाला क्लाइमैक्स है और इस फिल्म की यही खूबी है कि ये दर्शकों को आखिर तक बांधे रखने में सफल होती है।
zeenat aman इस फिल्म में बेहद खूबसूरत नजर आई हैं। उन्होंने अपने गंभीर अभिनय की अमिट छाप छोड़ी है और सुरेश सक्सेना के किरदार में sanjay khan काफ़ी इंप्रेसिव लगे हैं। वैसे भी उन दिनों zeenat aman और sanjay khan का लव अफेयर काफ़ी ज़ोरों पर था, तो ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री भी इन दोनों के बीच साफ नज़र आती है। देखिए, navin nishchal भी बहुत अच्छे लगे हैं इस फिल्म में। उनका जो अभिनय है वो काफ़ी सहज है, स्वाभाविक है। चाहे वो ashok kumar हों, चाहे मदनपुरी हों, चाहे padma khanna हों, चाहे उमा धवन हों, चाहे नाना पलसीकर हों, सभी ने बेहतरीन अभिनय किया है। लेकिन यहाँ मैं डैनी साहब के बारे में स्पेशली मेंशन करना चाहूँगा। उन्होंने अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया है, अपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस से दर्शकों को चौंकाया है इस फिल्म में। वो एक हैंडीकैप्ड क्रूअल हस्बैंड के किरदार में बहुत ही अच्छे लगे हैं और कहीं-कहीं इस किरदार से डर भी लगता है। डैनी साहब जितनी देर स्क्रीन पर रहे हैं वो छाए रहे हैं। देखिए, फिल्म के संगीत की बात की जाए तो उस जमाने के सफल म्यूजिक डायरेक्टर रवि साहब ने इस फिल्म का म्यूजिक तैयार किया है। साहिर लुधियानवी साहब ने इस फिल्म के गीत लिखे हैं। इस फिल्म में तीन या चार गाने हैं, मुझे कुछ गीत याद आ रहे हैं जो उन दिनों काफ़ी पॉपुलर हुए थे और आज भी सुने जाते हैं। संसार की हर शय का इतना ही फसाना है, एक धुंध से आना है, एक धुंध में जाना है, बड़ा ही बेहतरीन गीत है। फिर एक गीत है, उलझन सुलझे ना, रास्ता सूझे ना, जाऊं कहाँ मैं जाऊं कहाँ, बेहतरीन गीत है। इसमें इस फिल्म में अख्तर उल ईमान साहब के जो संवाद हैं वो काफ़ी प्रभावशाली हैं। इस फिल्म की जो सिनेमेटोग्राफी है, जो कैमरा वर्क है, वो काफ़ी बेहतरीन है, आउटस्टैंडिंग है। तो मुझे लगता है कि B.R. Chopra साहब की ये फिल्म एक बेहतरीन क्लासिक फिल्म है, एक ज़बरदस्त सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है। अगर आपने इस फिल्म को नहीं देखा है तो आप इस फिल्म को ज़रूर देखें, आपको अच्छी लगेगी, ऐसा मेरा मानना है। आज के लिए बस इतना ही। Stay safe, take care, Vande Mataram.